फिल्म सायना जिसमें नजर आने वाली है परिनीती चोपड़ा उसका ट्रेलर आज करती है गया है रिलीज कैसा है उसका ट्रेलर आए करते हैं बात हलो दोस्तो मैं अभीशेक और आप देख रहे हैं बूगल पॉलिवुड दोस्तो परिनीती चोपड़ा की बात करें तो लास्ट हमको वो नजर आई थी गर्ल ओन दा ट्रेन में जिसको काफी जादा प्यार मिला था अब उनके आने वाली मूवी है सायना जिसमें वो इंडियन बैडमिंटन प्लेयर सायना नहवाल का किरदार निभाते हुई नजर आएंगी इसका टीजर जैसे ही आया था वैसे ही परिनीती ने तारीफें बटोर ली थी लेकिन अब इसका ट्रेलर भी हो चुका है रिलीज ट्रेलर की बात करें तो परिनीती चोपड़ा हूब हूब अमोल गुप्ता जो बॉलीवूड के बहुत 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 बैहतरीन एक्टर भी है और अगर में ट्रेलर की बात करें तो बहुत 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 बहुत- कैसे Sainah बनी India की बहतरीन Badminton Pair और उंकी मेहनत के बारे में और उनके Career के Downfall के बारे में भी इस ट्रेलर में दिखाया गया है अगर हम परिनिती की बात करें तो ये उनका नहा एक्सपरि मेंट है The Girl On The Train के बाद क्योंकि वो पहली बार किसी बायोपिक में अपनी किसमत आसमा रही हैं। और बहतरीन तरीके का काम आप ट्रेलर में देख सकते हैं। अगर हम फिल्म की बात करें, तो फिल्म की एनाउंसमेंट तो काफी साल पहले हो गई थी, और फिल्म में कास्ट किया गया था श्रद्धा कपूर को, और इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो गई थी श्रद्धा कपूर के साथ, लेकिन कुछ dates के कारएं श्रद्धा कपूर इस film से बाहर होगी और फिर कास्ट हुई परिनिती चोप्रा और परिनिती चोप्रा के साथ इस film के शूटिंग को खत्म किया गया और अब T-Series ने इसका ट्रेलर कर दिया है रिलीज अगर ट्रेलर की बात करें तो ट्रेलर बहुत और बहुत बहतरीन तरीके की परिनिती चोपरा की एक्टिंग देखने को मिल रही है तो दोस्तो आप की कह रहा है इस फिल्म के ट्रेलर जिसका नाम है साइना का आप अपना फीडबेक हमें जरूर दीजेगा और बॉलिवुड के साथ चुड़े रहने के लिए देख तेरेग हमारा चैनल जिसका नाम है बूगल बॉलिवुड